अगर आपको भी अपने laptop में bluetooth एयरबैंड या bluetooth headphone या bluetooth speaker connect करना हो अपने laptop में, तो आप किस तरह कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम सीखेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ एक लोगो देखने को मिलेगा इस तरह का। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं कर्सर से लाके, तो यहाँ आपको bluetooth देखने को मिल जाएगा। हमारे में देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन आ-, आपके laptop में देखने को मिल सकता है। या तो आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा एक मैसेज बॉक्स का ऑप्शन, जिसमें कि हमारा नोटिफिकेशन आता है। इस पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ हमें देखने को मिल गया bluetooth. या आप डायरेक्ट सेटिंग पे जाकर वहाँ भी सर्च मार सकते हैं bluetooth. तो इस पर हम क्लिक करते हैं, यहाँ से ये ऑन हो जाएगा। ऑन हो चुका है। आप राइट क्लिक करेंगे, हम डायरेक्ट जाते हैं गो टू सेटिंग में, इस पर क्लिक कर दिया। अब सेटिंग के अंदर आ गए हम। या आप डायरेक्ट भी आ सकते हैं, मैंने बताया ना आपको, डायरेक्ट आपको सेटिंग में आना है, bluetooth सर्च मारना है, आ जाएगा आपके सामने। अब आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ देखने को मिलेगा ऐड bluetooth, प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है हमें, क्योंकि हमारा जो डिवाइस अभी शो नहीं हो रहा है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। एंड यहाँ देखने को मिलेगा ये रहा bluetooth, इस पर क्लिक करना है। एंड जो अपना bluetooth है इसको हमें ऑन करना होगा, तो इसके लिए हमें बटन देखने को मिलेगी, इसमें बटन रहती है पावर की, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं, इससे ये ऑन हो जाए। इसके बटन को ये ऑन हो चुका है हमारा bluetooth. एंड यहाँ पे ये सर्च ले रहा है अभी, थोड़ा सा हम वेट करेंगे। एंड जो हमारा bluetooth आ चुका है, इसका मॉडल नंबर ये रहा, इस पर हम क्लिक करेंगे इसके मॉडल नंबर पे, इस पर हम क्लिक कर देंगे। एंड यहाँ से ये कनेक्ट होगा, कनेक्ट हो चुका है, देख सकते हो। एंड अगर हमें नहीं चलाना हो तो हमें क्या करना है, यहीं पर आकर यहाँ से डिसकनेक्ट कर देंगे, जिससे हमारा जो bluetooth है यहाँ से डिसकनेक्ट हो जाएगा। अभी क्या करना है, हम यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं। ये दिखा रहा है, देखो कनेक्ट हो चुका है, प्लस इसकी जो बैटरी है 80% है, वो बैटरी भी शो हो रही है इसमें। तो हमारा जो bluetooth है इस समय कनेक्ट हो चुका है। एंड आप कोई भी वीडियो या मूवी हम देख सकते हैं, जो कि वॉइस आएगी इस एयर बैंड के अंदर, या जो हेडफोन यूज करेंगे उसमें आएगी, या कोई स्पीकर लगाएंगे उसमें आएगी। एंड हमें यहाँ से बंद करना हो तो यहाँ इस पर ऑफ कर देंगे, यहाँ से ये बंद हो जाएगा। तो इस तरह से आप bluetooth कनेक्ट कर सकते हैं अपने laptop में, हेडफोन, कोई स्पीकर या एयर बैंड, इस तरह कनेक्ट कर सकते हैं।